नीघ लो फ्रेंड्स कैसे ओप लोग आप लोग सब अछे हों गशूंगे स्वस्त होंगarti तो आज मैं आप लोगों अपना टूर कराने वाली हूँ क्योंकियो कि दूर के दाथा हूँ लेकिन अज मैं कुछ बनानै के लिए नहीं लेके तो अभी यहाँ पे हो रही है मेरे किच्थेन में इंट्री तो यह देखिए यहाँ पे यह मेरा प्लेटफॉर्म और यह है मेरा गैस और यह जो गैस है न उँ मुझे बहुत ही पसंदे क्योंकि इससका कलर आप लोग देख सकते हैं और बहुत प्यारा है गैस इधर है मेरा सिंक और दो नल लगा हुआ है जिसमें एक में पीने का पानी आता है और एक टंगी का पानी रहता है और उपर में एक कॉर्णर लगा हुआ है जिसपे मैं कुछ समान रखती हूँ जैसे बरतन वगरद होने का भी कुछ हो तो उसके उपर इस खीर्की पे एक एक जगर नमक है एक टेल है और एक खीर्की के बाहर देखिए पूरा अल इंडिया दिखता है तो उसके बादे देखिए नमक का डबा है और ये में कप और प्लेट रखी हूँ जो सोपीस के तौर पर रखी हूँ सोपीस जैसा दिखने के लिए अच्छा दिख रहा है ना यहां पर है मेरा तीन पानी का हंडा भरा हुआ रखा हुआ क्योंकि यहां पर सप्लाई के पानी आता है तो भड़के रखना पड़ता है आज आया तो फिर कल आया आता है तो मैं तीन हंडा भड़के रखी हों ही पे एक कालेंडर लगाई हूँ और मेरा उपर का एक है सबसे टॉप का तो यहां पर मैं जो एक्ष्रा समान होता है वह रख देती हूँ कि महीने में एक दो वार जो समान लगने वाला होता है जैसे एक्ष्ट्रा सावन वगर पर भरे सर्फ ज्यादा भरी इस भरने के वाद रासन में मैं रोज लगता नहीं इसलिए उसको उपर रख देती हूँ और उसके नीचे है मेरा एक बरतन स्टेंड उस पे मैं रखती हूँ सब बरतन जो यूज का बरतन है मेरा तो यह देखिए उपर के कप्पे में मैं कूक प्लेट लगाने का है तो इस तरह से मैं यह सब लगा के रखती हूँ इस तो अब बरतन स्टेंड के बगल में है यह मेरा रैक जिसमें चार कपपा लगा बना हुआ है तो इसमें जो प्लास्टिक दब्बे वगर नहीं है चोटे-चोटे और उसमें कुछ सामान वगर huh में भणके रखी हूँ अचार है गी है और साइड में डब्बा सब जो है वो मसाले का डब्बा है और वाले में ही कपशे में मिक्सर भी में उपर वाले में रखी हुई हूँ और उसके दि鬼य और ये निचे का में जो में जो इस्टील का डब्बा सब इसके मेrek एक डब्बे में दाल रता है एसा में जो राशन का समान लाती हूँ अब डालती हूँ और उसके बाद ए है तिसरा कप्पा तो इसमें देखिए एक साइड में डबा रखी हूई हूँ उधर मैगी बगर जो है और रखी हूँ और यह बॉल बगर थोड़ा डेकोरेटिव करके रखी हूँ और उसके बाद इसमें बड़े डब्बे दिख रहे हूंगे आपको इसमें आटा रखी हूँ उसके बगल वाले में चावल रखी हूँ और साइड में जो दीख रहा है उसमें मैं जो पापर बगर बनाई थी वह सब रखी थी और उसी जगह बगल में है मेरा फ्रीज मैं कि दूआ की बेड़ बगल तो अभी एह है मेरा किचन का फाइनल लूप जो छोटा सा मेरा किचन है तो चलिए आप लोगों को मेरा किचन पसंद आया होगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए सेयर करिए थैंक यू बाई बाई तो चलिए बाई यू चारि बाई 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 बाई